Hello students, BSc part third के वीडियोज़ की श्रृंखला में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम फिजिक्स का जो प्रथम प्रश्न पत्र है क्वांटम मैकेनिक्स, इसका टॉपिक एक विमीय सरल आवर्ती दोलित्र का अध्ययन करेंगे। तो हम बात कर रहे हैं एक विमीय सरल आवर्ती दोलित्र, one dimensional simple harmonic oscillator. एक विमीय सरल आवर्ती दोलक वह होता है जिसमें कण निर्दिष्ट बिंदु के इधर उधर सीधी रेखा में दोलन करता है तथा दोलन करने के लिए आवश्यक प्रत्यानयन बल निर्दिष्ट बिंदु से कण की दूरी के अनुक्रमानुपाती होता है और सदैव उस बिंदु की ओर लगता है, उस जो हमने निर्दिष्ट बिंदु की बात की थी, सदैव उस निर्दिष्ट बिंदु की ओर लगता है। तो हमने कहा यदि हम बात करें एक विमीय सरल आवर्ती दोलक की, तो हमने कहा दोलक जो है वो हमने मान लिया ये कोई निर्दिष्ट बिंदु है, इसको हमने ओ से मान लिया। ये इस निर्दिष्ट बिंदु के इस प्रकार से इधर उधर एक सीधी रेखा में दोलन करता है तथा दोलन करने के लिए आवश्यक प्रत्यानयन बल, तो हमने कंसीडर कर लिया कि कण जो है ये हमारा बिंदु ओ पर स्थित है। हमने इसको विस्थापित करके और यहाँ ये ओ हो गया, ए के ऊपर हमने इसको, ये बिंदु ए तक हमने इसको विस्थापित कर दिया, ठीक है। अब जब हम इसे विस्थापित करते हैं तो इस दोलक पर एक बल लगता है जिसको हम नाम देते हैं प्रत्यानयन बल, रिस्टोरिंग फोर्स। ये जो रिस्टोरिंग फोर्स है ये रेस्पॉन्सिबल होता है कि कण जो है ये वापस अपनी माध्य स्थिति, ये जो माध्य स्थिति है यहाँ आए। तो कण पर इस प्रत्यानयन बल के कारण कण जो है ये अपनी माध्य स्थिति की ओर गति करता है और इस गति में, इस गतिज ऊर्जा के कारण ये इस माध्य गति को, सॉरी माध्य स्थिति को क्रॉस करता हुआ आगे निकल जाता है। अब जब ये यहाँ पहुँचता है तो प्रत्यानयन बल इस तरफ लगता है, तो ये इस प्रकार कंटिन्यू क्या करने लगता है, दोलन करने लगता है। प्रत्येक स्थिति के अंदर प्रत्यानयन बल जो है ये जो निर्दिष्ट बिंदु है की ओर लगता है। तो हमने कहा यदि किसी क्षण t पर कण का विस्थापन x है तो प्रत्यानयन बल F equals to minus K X. तो इसका मतलब ये हो गया जो प्रत्यानयन बल F है, रिस्टोरिंग फोर्स F जो है ये विस्थापन के विपरीत दिशा में लगता है। यदि विस्थापन हमने इस तरफ किया है तो रिस्टोरिंग फोर्स इस तरफ लगेगा। ये जो ऋणात्मक चिन्ह है यह यह प्रदर्शित करता है। तो ऋणात्मक चिन्ह क्या प्रदर्शित करता है? ऋणात्मक चिन्ह यह प्रदर्शित करता है कि प्रत्यानयन बल विस्थापन के विपरीत दिशा में लगता है। यहाँ के जो है वो बल नियतांक है। चिर प्रतिष्ठित यांत्रिकी क्लासिकल मैकेनिक्स के अनुसार इसकी कोणीय आवृत्ति omega equals to root of K upon sorry omega equals to K upon M, यहाँ हमें एम लिखना है, या K equals to M omega square होती है। इसको हमने समीकरण नंबर दो से डिनोट किया। यहाँ m कण का द्रव्यमान है। विस्थापन x पर कण की स्थितिज ऊर्जा, कण की स्थितिज ऊर्जा V x equals to half K x square, K जो है वो m omega square के बराबर है, तो स्थितिज ऊर्जा V x equals to half M omega square x square प्राप्त होती है। तो हम जानते हैं कि जो सरल आवर्ती गति कर रहे दोलक की स्थितिज ऊर्जा V x equals to half M omega square x square के बराबर होती है। यहाँ x जो है ये दोलक का विस्थापन होता है। कुल ऊर्जा E के किसी मान के लिए कण x equals to plus minus a सीमाओं में परिबद्ध गति करता है। तो हमने कहा ये जो है यदि कण की कुल ऊर्जा E है तो कण जो है ये इस क्षेत्र में, ये जो माइनस ए से ए के बीच में परिबद्ध गति करता है। यहाँ ए जो है दोलक का आयाम एम्पलीट्यूड कहलाता है। ठीक है, तो एम्पलीट्यूड को हम रिप्रेजेंट करते हैं मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट, अधिकतम विस्थापन से। हमने कहा सरल आवर्ती दोलित्र के लिए श्रोडिंजर समीकरण, विभव स्थितिज ऊर्जा क्षेत्र में गति कर रहे कण के लिए श्रोडिंजर समीकरण निम्न होती है। तो श्रोडिंजर समीकरण को जो हम लिख रहे हैं समीकरण चार से, ये हम जानते हैं श्रोडिंजर समीकरण minus h cross square upon two m d square psi upon d x square plus V x psi equals to E psi. यहाँ ई दोलित्र की कुल ऊर्जा, वी एक्स का मान रखने पर, तो यहाँ हम वी एक्स का मान रख देते हैं। वी एक्स का मान हम कहाँ से लाए, समीकरण नंबर तीन से, V x equals to half m omega square x square, ये हमने यहाँ प्लेस कर दिया वी एक्स के स्थान पर, और इक्वेशन हमने सॉल्व की। तो सॉल्व करने पे समीकरण प्राप्त होती है d square psi upon d x square plus two m upon h cross square E minus half m omega square x square plus psi equals to zero, समीकरण नंबर पाँच। इस समीकरण को हल करने के लिए निम्न विमाहीन चर राशियों का उपयोग सुविधाजनक होता है। तो हमने दो कांस्टेंट काम में लिए, alpha equals to root of m omega upon h cross और lambda equals to two E upon h cross omega.
तो ये जो हमारी समीकरण है, इस समीकरण को हम थोड़ा हल कर लेंगे और हल करके इस फॉर्म में लिख लेंगे और फिर हम वैल्यू जो है वो सब्सटीट्यूट कर देंगे। तो हमने कहा सबसे पहले हम बात करें तो हमारे पास यहाँ है two m upon h cross square E minus half m omega square x square psi equals to zero. तो इसको हल करने के लिए हमने कहा अल्फ़ा स्क्वायर की यदि बात करें तो alpha square equals to m omega upon h cross. तो यहाँ से सॉल्व करके हम ले आए, ठीक है। इसको जो थोड़ा सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करेंगे तो हमने कहा इसको हम अंदर मल्टीप्लाई कर लें। अंदर मल्टीप्लाई किया तो ये जैसे ये है टू एम, ये जो ई है इसको हमने कहा two upon h cross omega से मल्टीप्लाई किया तो इसमें से हम इसे क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे h cross omega upon two, ठीक है। एच क्रॉस ओमेगा हमने बाहर ले लिया, ठीक। अब हमने कहा यहाँ से हम एच क्रॉस अपॉन ओमेगा बाहर लेंगे तो एच क्रॉस ये ये हम बाहर ले रहे तो two upon h cross omega से हम इसको मल्टीप्लाई कर देंगे। तो हमने मल्टीप्लाई किया तो जो मल्टीप्लाई करेंगे तो टू से टू, वो ये जो ऊपर टू आया ये कैंसिल हो जाएगा। तो एक बार फिर से इसको देख लेते हैं। ये हमारे पास था ई, तो हमने कल लिखा इसको two E upon h cross omega, सिर्फ हम ये ब्रैकेट की बात कर रहे हैं, into h cross omega upon two, ठीक है। ये टर्म हमने इस ब्रैकेट से बाहर निकाली, बाहर निकाली तो हमारे पास ब्रैकेट में बचा two E upon h cross omega. अब ये निकलेगा बाहर तो इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो हमने कहा minus one upon two omega square m x square into two upon h cross omega, क्योंकि बाहर निकाला है तो इससे हम इसको डिवाइड कर देंगे। अब देखो टू से टू कैंसिल, ओमेगा से ओमेगा कैंसिल, तो हमारे पास यहाँ बच गया m omega upon h cross, जो कि किसके बराबर होगा, अल्फा स्क्वायर के बराबर होगा। और बाहर जब हम निकालेंगे तो बाहर हमारे पास था two m upon h cross square, हमने निकाला h cross omega upon two, two से टू कैंसिल, एच क्रॉस से एच क्रॉस कैंसिल, ठीक है, तो ये कैंसिल हो जाएगा। यहाँ हमारे पास बचा m omega upon h cross. तो इसका मतलब इसको हम जब हल करेंगे तो ये इक्वेशन हो जाएगी हमारे पास d square psi upon d x square plus alpha square lambda minus alpha square x square psi equals to zero. समीकरण नंबर हमारी पाँच हो गई। अब इस समीकरण में हमने लिखा y equals to alpha x रखने पर, तो y equals to हमने रखा अल्फा x, तो y equals to alpha x। अब हमने d psi upon d x लिखा, तो d psi upon d x equals to d psi upon d y, d y upon d x, तो dy से dy cancel, तो वापस d psi upon d x आ जाएगा। अब हमने कहा d psi upon d d y, d y upon d x, d y upon d x यहाँ से निकाला तो d y upon d x किसके बराबर आएगा, यहाँ से आ जाएगा d y upon d x equals to alpha के बराबर, वो हमने यहाँ रख लिया। एक बार फिर अवकलन कर देंगे तो यह टर्म कितनी हो जाएगी, अल्फा स्क्वायर। तो जहाँ पर हमारे पास d square psi upon d x square था उसकी जगह हम वैल्यू रख लेंगे alpha square d square psi upon d y square. तो ये जो हमारे पास ऊपर इक्वेशन थी यहाँ पर, यहाँ हमने लिख लिया alpha square d square psi upon d y square plus alpha square lambda minus y square, alpha square alpha square zero की तरफ शिफ्ट कर दिया तो इक्वेशन हमें छः प्राप्त होती है। इस समीकरण को हल करते समय यह ध्यान रखना आवश्यक होता है कि तरंग फलन साई पर आरोपित प्रतिबंध इसे संतुष्ट करे ताकि तरंग फलन एक वास्तविक निकाय को निरूपित करे। तो जो तरंग फलन के लिए कंडीशंस थी, प्रतिबंध थे, वो हमेशा सेटिस्फाई होने चाहिए। तो जो हमने जो पिछले वीडियोस था उसमें भी हमने पढ़ा था कि तरंग फलन सदैव एकमानी, सतत तथा परिमित होना चाहिए ताकि निकाय की प्रायिकता संपूर्ण समष्टि में एक के बराबर हो, अर्थात माइनस इन्फिनिटिव से infinity psi square d x equals to zero. ये जो टर्म है इसको हम लिखते हैं साई साई स्टार से, ठीक है, ये रिप्रेजेंट करता है प्रायिकता को। अब हमने लिखा x infinity होने पर साई एक्स हमेशा जीरो होना चाहिए, तो हमने ऊपर भी लिखा है कि तरंग फलन कैसा होना चाहिए, परिमित होना चाहिए, फाइनाइट होना चाहिए, ठीक है। फाइनाइट कब होगा, जब इसकी वैल्यू साई एक्स जो है ये इन्फिनिटिव ना हो, इन्फिनिटिव के अलावा सभी वैल्यूज पॉसिबल है। तो हमने कहा x अटेंड्स टू इन्फिनिटिव होने पर साई एक्स जीरो होना चाहिए। समीकरण छः में जब x अटेंड्स टू इन्फिनिटिव अर्थात y अटेंड्स टू इन्फिनिटिव, तब कण की परिमित कुल ऊर्जा ई के लिए राशि लैम्डा y के सापेक्ष नगण्य हो जाएगी। इस सीमा में श्रोडिंजर समीकरण निम्न रूप की हो जाएगी। तो हमने कहा ऊपर जो हमने इक्वेशन लिखी है ये वाली, तो लैम्डा जो था वो था हमारे पास two E upon h cross omega, ठीक है, माइनस वाई स्क्वायर। तो हमने कहा जब वाई अटेंड्स टू इन्फिनिटी तो वाई स्क्वायर जो है ये और बड़ी हो जाएगी, तो इस स्थिति में ये जो टर्म है ये इस वाई स्क्वायर के कंपैरिजन में नेग्लेक्ट हो जाएगी। तो नेग्लेक्ट हो जाएगी तो इसको हम क्या कर देंगे, छोड़ देंगे। तो छोड़ दिया हमने, तो समीकरण छः जो है वो कन्वर्ट हो गई d square psi upon d y square minus lambda square psi equals to zero. ये हो गई हमारी समीकरण नंबर सात। अतः y के वृहत मानों के लिए तरंग फलन का निम्न स्वरूप होना चाहिए। तो निम्न स्वरूप जो समीकरण सात थी इसको हम हल करें तो साई की वैल्यू आनी चाहिए psi equals to e raise to power minus y square upon two h y, जहां एच वाई ऐसे फलन है जो वाई अटेंड्स टू सीमा के अंदर साई के व्यवहार को प्रभावित ना करे। तो psi y attends to infinity पर साई कितना होना चाहिए, जीरो के बराबर होना चाहिए, जो कि हमारे पास इससे आ जाएगा। ये जो एच वाई है ये इस इसके व्यवहार के ऊपर कोई प्रभाव नहीं डालता है। हमने कहा समीकरण आठ को उठाकर हमने रख दिया समीकरण छः में, ये जो समीकरण छः है इसमें रखा, तो इसमें रखा तो हमने कहा सबसे पहले साई का दो बार अवकलन कर लिया, दो बार अवकलन किया, दो बार अवकलन करके हमने वैल्यू रखी तो समीकरण नौ हमें प्राप्त होती है d square h upon d y square minus two y d h upon d y plus lambda minus one h. तो ये कैसे आई, ये हमारी समीकरण छः थी और साई जो आया psi equals to e raise to power minus y square upon two और एच वाई। तो इसका एक बार अवकलन किया तो हमने कहा ये हो गया d psi upon d y. पहले इसका कर लिया तो इसका किया तो ई रे की minus y square upon two, ठीक है, और एच वाई, और इसका किया तो ये हो गया माइनस माइनस का वाई। अब दूसरा हमने दो एक बार और फिर e raise to power minus y square plus h का हो गया d h upon d y. दूसरी बार फिर इसका इसी प्रकार अवकलन करेंगे, ठीक है, अवकलन करके इसको हल करेंगे, हल करेंगे तो हमें ये जो समीकरण नंबर नौ है ये हमें प्राप्त होती है। उपरोक्त समीकरण को हर्मिट समीकरण कहते हैं तथा फलन एच वाई हर्मिट फलन कहलाता है।
अब उपरोक्त समीकरण नौ को हल करने के लिए एच वाई को वाई की घात श्रेणी में प्रसारित किया जाता है। एच वाई का मान परिमित रहे, इसके लिए एच वाई की घात श्रेणी प्रसार को वाई की किसी घात के लिए सीमाबद्ध किया जाता है। ऐसा करने पर निम्न महत्वपूर्ण परिणाम प्राप्त होता है। तो जो कंडीशन हमें प्राप्त होती है lambda equals to two n plus one, जहाँ एन जो है zero one two three and so on. तो ये जो इक्वेशन हमें प्राप्त होती है ये एक द्वितीय कोटि की अवकल समीकरण है। इसे जब हम हल करते हैं, जो कि हमने पिछली क्लास में हल किया था, तो हमें जो है एक महत्वपूर्ण प्रतिबंध प्राप्त होता है lambda equals to two n plus one. ठीक है, हमें ये जो टर्म है ये हमें याद रखनी है। अब ये जो प्रतिबंध है इसको हम आगे काम में लेके और हम आगे ऊर्जा आइगन फलन और ऊर्जा आइगन मान जो है, एनर्जी आइगन वैल्यू और एनर्जी आइगन फंक्शन ज्ञात करेंगे।